कि है अलो इंटलेजेंट्स हाव यू ओप यू और गूट इस एक्षे छोप्रा और वेलकम नोग यूट्यू चैनल यहां हम 10th क्लास NCRT मैथ्स डिसकस कर रहे थे पेटा उसमें हम चैप्टर नमबर ट्राइंगल कर रहे हैं विच इस चैप्टर नमबर शिक्ष ठीक है उसमे हम करने जा रहे हैं XI 6.3 XI 6.3 कर रहे थे जिसमें हम आज करेंगे question number 9 से start question number 8 तक हम complete कर चुके हैं ठीक है तो पिछली वीडियो में जा के जरूर देखना इन सब वीडियो का link बेटा ये जितने भी chapter हो चुके हैं first to six इन सब की playlist का link प्लस जो WhatsApp ग्रूप है अपना उसका link बेटा सब कुछ description में mention है ठीक है तो प्लीज description में जाना WhatsApp ग्रूप में add होना ताकि वहाँ आप अपने doubt discuss कर चुको और जो पुराने हम chapter कर चुके हैं उनकी playlist भी ज़रूर check करना ठीक है सोरी बेटा अज तभी है ठीक नहीं है तोड़ी आवाज adjust कर लेना प्लीज हाँ जी तो हमारे पास जो question है in figure 6.39 this is the figure 6.39 ABC and AMP are two right triangles दो triangles है ABC and AMP these are two right triangles ठीक है right angled at B and M जिनके right angle के हैं B और MP है यह है ABC यह AB और C एक यह right triangle है ठीक है second right triangle के है AMP यह वाली AMP यह right triangle है ठीक है यह वाली prove क्या करना हमें triangle ABC और AMP similar है तो बार बार बेटा हर वीडियो में मैं एक ही बात बहुता हूँ कि जो भी आपको triangle similar करनी है उनको रफ में बना लो आपका आदे से ज्यादा question ऐसे ही solve हो जाता है ठीक है दोनों triangle आप बना लो ABC और AMP यह रहा ABC AMP ठीक है रफ में बना ली हमने अब देखो इसमें given क्या है यह angle B right angle है yellow यहाँ पे angle M right angle है yellow ठीक है तो एक तो corresponding angle हमें से मिल गया similar करने के लिए और कैसे कर सकते हैं और यह लुप पेटा angle A और angle A दोनों में present है लो यह तो दो मिनिट का question था triangle हो गई similar ठीक है यह तो 90 degree given है angle A angle A दोनों में common है और वो उदरती क्या हुआ अपना corresponding angle ही बनके आया तो हमारा तो question इधर ही खत्म होगे बस फिर क्या करेंगे इन ट्राइंगल A, B, C एंड ट्राइंगल A, M, P दोनों ट्राइंगल ले लो इसमें क्या करो angle A, B, C और A, M, P angle A, B, C equals to angle A, M, P यह दोनों क्या है each 90 degree ठीक है फिर angle A और angle A दोनों में common है angle A is equals to angle A दोनों में common और हमने introduction में भी पढ़ा था पिछले questions में भी करते हा रहे है कि दो triangles है अगर उनके दो भी angles मिल गए corresponding same तो वो similar होती है so therefore triangle A, B, C is similar to triangle A, M, P by कौन सा criteria angle angle criteria ठीक है angle angle criteria से दोनों triangle क्या होगे similar first part तो प्रूब होगे ठीक है second part में देख लो CA upon PA equal to BC upon MP देख लो CA PA BC MP लो ये भी होगे ठीक है तो क्या लिख देंगे CA इसको सीधा ही लिख दो PA is equals to BC upon MP why because corresponding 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 sides of similar triangle ठीक है ये बाइड़ीनिशन ही होता है ना similar triangles प्रोपोर्शनल होती है तो ये दोनों क्या होगे सेम होगे देख लो मिनिट लगे गिंती के दो तीन चार ठीक है लेकिन कब जब बेटा आप ये रफ में बना लेते हो मैं बार बार हर वीडियो में एक ही बात बोलता हूं कि जो भी आपको ट्रेंगल सीमिलर करनी है ना उन को रफ में बना लो मैंने सारे कोशन ऐसी करें और आगे भी ऐसी करूगा आप देख लो आप जब इसको रफ में बनाते हो आपको पता चल गया कि ये कोरिस्पोंडिंग एंगल मिल गए एंगल ए भी कोरिस्पोंडिंग आपने देखके ये डाइगरम देखने की भी जरूर देखो 10th question CD and GH are respectively the bisectors of angle ACB and EGF such that D and H lie on the side AB and FE of triangle इसकी diagram खुद बनानी पड़ेगी ठीक है इसने diagram बनाने के लिए information दे दी हमें अब diagram कैसे बनाएंगे देखो CD and GH are respectively the bisectors of triangle this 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 if ABC and FEG similar है तो बना अच्छा यह similar given है बेटा then show that these three parts first second thought यह similar given है ठीक है यह A B C लो A B C and A F कौन सी थी FEG यह लो F E and G यह दोनों similar जो है वो क्या है given है ठीक है यह दोनों similar given है अच्छा आगे क्या construction है CD and GH CD and GH ठीक है जी are respectively the bisectors of angle ACB और EGF जो CD है वो ACB का bisector है यह लो जो CD है यह जो CD है वो इस angle का bisector है और जो GH है वो FGE इस angle का bisector है ठीक है lie on side A B and F E वो A B के उपर लाई करता है वो F E के उपर लाई करता है of these two triangles now similar given prove that CD upon GH CD upon GH AC upon FG AC upon FG अब देखो ध्यान से सबसे पहले तो जो similar लिख है ना तो वो कोई ना कोई हमें देखे जाएगा अच्छी बाते उसको लिख लो फिर since triangle A B C is similar to triangle F E G ये दोनो similar है ठीक है जी और हमें पता है similar के corresponding angles the same होते हैं ठीक है therefore जो angle A है वो angle F के एिकल हो जाएगा angle A है किसके एकल होगा angle F G E पूर आंगल ठीक है क्यूं साथ में लिखना है बहुकर देना because corresponding angles of corresponding angles of similar angles are same similar angles के corresponding angles है वो क्या होते है बेटा same होते है वो क्या होते है same होते है तो यह आपकी collectively बनगी equation number 1 ठीक है जिसमें A F आ गया B E आ गया और C and G आ गया अब आगे proceed करते हैं करना कैसे है question को ध्यान से देखना अच्छा first question first part में क्या है देखो यहां पर कर लेते हैं जो अपना first part first part में क्या है first part में उसने बोला है c d upon g h पहले तो यह देखो यह proportional side किस triangle पर आ रही है उन दो ट्रैंगल को उठा लो ठीक है अच्छा देखो first part को चोड़ो एक यह काम भी कर लो A C B किसके equal है F G E के न यह देखो एंगल A C B किसके equal है F G E के हम अभी पीछे लिखके आया है first equation में यह रहा ठीक है अब देखो दियांसे क्यूंकि यह bisector है bisector का मतलब होता है दो equal हिस्सों में बाट देना ठीक है bisector करना दो equal हिस्सों में बाटना c d इसका bisector है यानि कि यह जो पूरा एंगल है इसका यह half और half portion सेम है यानि कि A C D और D C B आपस में सेम है ठीक है जी एंगल A समझ रहे हो ना क्यूं क्यूंकि यह बेटा bisector है bisector का मतलब दो equal हिस्सों में बाट देना ओके अब देखो जरा A C D अगर इसका half कर दें क्या बन जाएगा A C D किसके equal हो जाएगा F G H के F G H अगर हम यह वला half portion ले लें D C B and angle D C B किसके equal हो जाएगा यह half के H G E angle H G E ठीक है अरे बात को समझ रहे हो ना क्या कहना चाहता हो ना है क्योंकि यह A C B originally equal है F G H के तो इसका उपर वाला half इसका उपर वाला half आपस में सेम हो गए इसका निचला half इसका निचला half आपस में सेम हो गए by sector का मतलब equal हिस्सों में बाटना अगर यह पूरा angle 50 degree है तो यह 25 और 25 हो गया यह पूरा angle 30 degree है तो यह 15 और 15 हो गया ऐसे करके अब यह दोनों angle क्या हो गए सेम यह बनगी equation number 2 क्यों because angle by sectors अपने को given ठीक है जी यह दो equation आगई अपने पास अब देखना असानी से solve हो जाएगा ठीक है जो जो given है उसको use कर लो अब देखो यह cd upon gh यह cd है यह gh है यह ac है यह fg है यह इस छोटी triangle के बीच में आ रहे है ठीक है जी और आपको भी बता के हटा हूँ कि क्या करना है आपने जो भी दो ट्रेंगा similar करनी है उसको रफ में लिखना तो लिख लो उसको रफ में तो हमें कौन सी दो ट्रेंगा similar करनी पड़ेगी a c d यह लो a c d और दूसरी कौन सी है f g h f g h यह दोनों हमें similar करनी पड़ेंगी फिर हम क्या करेंगी कि corresponding जो sides होती है वो proportional होती है तो हमारा question खत्म हो जाएगा ठीक है अब इसमें देखो जो एंगल a c d और f g h a c d और f g h वो एंगल by sector की वज़ा से हम अभी equal करके हैं इसकी दो कोई tension ठीक है दूसरा एंगल कौन सा आएगा यह लो बेटा यह एंगल a और एंगल f ठीक है यह देखो और एंगल a और एंगल f corresponding angle बनने हैं यहां पर और यह दोनों एंगल क्या है similar है क्यों क्योंकि यह दोनों triangle similar हो गई और फिर हम यह लिख देंगे यह तो सिद्ध ही होगे ठीक है देख लो मतलब रफ में diagram बनाने से कितना फैदा होता है in triangle a c d and triangle f g h इसमें क्या बोलेंगे angle a c d angle f g h angle a c d equal to angle f g h यह कहां से मिला हमें from equation number 2 से फिर angle a equal to angle f angle a equal to angle f है यह हमें कहां मिला from equation number यह हमें first equation से मिला ठीक है therefore triangle a c d is similar to triangle f g h कौन सा by angle angle similarity ठीक है angle angle criteria से दोनों similar होगे अब क्योंकि दोनों similar होगे तो corresponding जो sides हैं वो proportion में होगी तो corresponding sides यह रही c d upon g h c d upon g h किसके एक को लागया a d upon f sorry a c a c upon f g a c upon f g ठीक है वैसे बेटा यह भी आपस में सेम होगी लेकिन question में जो पूछा है question में a c upon f g के बारे में पूछा होगा ठीक है question में a c upon f g पूछा तो हम वो लिख देंगी अगर इनके बारे में पूछा था तो यह लिख देते हैं इसमें क्या है तो यह भी corresponding है अब देखो second part की तरफ बढ़ते है second part में क्या है इसको दूसरी शीट यहीं पर लेते हैं देखो second part है second part में क्या है triangle dcb and triangle hge दोनों क्या है similar फिर वही बात है जो दो similar करनी है उनको रफ में बना लो बना लो उनको रफ में मैं तो हमेशा ऐसे solve करता हूं बहुत easy हो जाता है इसे dcb दूसरी क्या है hge यह रही है इन दोनों को similar प्रूव करना है ठीक है dcb अच्छा यह देखो बटा dcb और hge यह तो हम अभी प्रूव करके आए यह रहा एंगल dcb और एंगल hge यह दोनों equal है यह अभी हम प्रूव करके आए तो एक तो एंगल हमें यह मिल जाएगा ठीक है दूसरा कौन सा एंगल मिलेगा दूसरा कौन सा मिलेगा हाँ यह रहा एंगल b और एंगल e क्योंकि यह दोनों triangle similar थी तो एंगल b और एंगल e हम सेम देखो एंगल b और एंगल e क्या बन रहे हैं corresponding angle बनने है लो जी यह तो बात बन गी ठीक है देख लो रफ में बनाकर उसी time हो गया तो क्या करना फिर in triangle dcb and triangle hge दोनों triangle ले लो तो angle dcb किसके equal है angle hge के यह हम प्रूव करके आया किसमें बेटा equation number 2 में ठीक है bracket में लिखना आता है वो चीज़ कहां से है और angle b और angle e same है यह हमने कहां से देखा equation number 1 में क्यों क्योंकि दोनों triangle originally similar given थी तो therefore triangle dcb similar to triangle hge by angle angle criteria ठीक है तो angle angle criteria से दोनों triangle के होगी similar चलो जे अब बढ़ते हैं part number 3 की तरफ थर्ड पार्ट में क्या है dc a and hgf ठीक है इसको यहीं पर कर लेते हैं यह थर्ड पार्ट है थर्ड पार्ट में कौन सी टेंगल है पिटा dc a and hgf इनको रफ में बना लो फिर dc a और यह क्या है hgf ठीक है अब देखो कैसे करेंगे dc a and h अच्छा यह देखो एक तो यह angle सेम हो गया हमारा यह देखो dc a and hgf यह दोनों हम सेम प्रूब करके आया एक तो यह हो गया dc a hgf ठीक है दूसरे angle कौन सा देखें यह लो दूसरे angle यह हो जाएगा a और f क्यों क्योंकि originally a और f के हैं corresponding angle यह दोनों ट्रेंगल सिम्लेर है यहां पर भी corresponding बनने है चलोगी यह भी मिंटों में हो गया in triangle dc a ठीक है ना triangle से घबराने का नहीं क्योंकि इससे इसी कुछ नहीं है तो angle dc a equals to angle hgf from equation number second और जो दूसरा है angle a equal to angle f that is from equation number first ठीक है so therefore triangle dc a is similar to triangle hgf फिर से बाए angle angle similarity ठीक है यह angle angle criteria से यह दोनों भी क्या हो गए similar हो गए देख रहे हो ना मतलब हमने रफ में बना दी एक ही काम कर रहे हैं जो दो triangle similar करनी है मूठ हो रफ में बनाओ बात खत्तम बात क्या खत्म question यूदर खत्म bye bye tata खत्म ठीक है नहीं बिलकुल easy है 11 देखो जरा 11 में आ है in figure 6.40 बनी हुई है e is a point on the sides cb e एक point है side cb के उपर produced of an isoslust triangle abc अच्छा यह जो abc isoslust triangle given है in which ab equal to ac लो जी इसमें side ab और side ac same isoslust y होती है जिसमें दो side same होती है इसमें यह दो same दे रखी है प्रूफ दैट a b d और e c f similar है ठीक है जी चलो बही जो दो similar है उनको रफ में बना लो हमने यह दो रफ में बना ली एक यह वाली और एक यह वाली a b d e c and f ठीक है रहा अब देखो जरा अच्छा इसका right angle d पे है यानि की यह रहा और इसका right angle f पे है यानि की यह रहा चलो जी एक तो corresponding angle same मिल गया दूसरा दूसरा क्या करें दूसरा कौन सा angle लें ठीक है देखो बेटा side a b और a c आपस में same है न ठीक है अब a b की 9th class में बढ़ा न angles opposite to equal sides are equal equal side के opposite जो angle होते है वो equal होते है a b के opposite कौन सा c angle है यह रहा और a c की opposite कौन सा b angle है यह रहा चलो जी यह भी दो corresponding same आगे बन गई बात थीक है अब अगर इतनी लंबी चोड़ी diagram देखने बैटे बच्चा तो diagram देखके question छोड़ देगा और question है क्या बातों बातों में करने वाला लिखने वाला भी कोई नहीं है formality है बस समझेंगे चलिए तो पहले देखो in triangle a b c a b c में क्या given है a b equal to a c ठीक है जी अब a b की opposite कौन सा angle आया था c angle और a c की opposite कौन सा आ गया angle b why because 9th class में हमने पढ़ा है कि angles opposite to equal sides of a triangle are equal ठीक है यह क्या है बिटा equal है तो यह हमने लिख दिया ठीक है तो यह हमारी आगी question number first अब जो triangle दो same करनी है उनको लिख लो काम करता है कौनसी दो triangle same करनी यह वाली इन triangle a b d and triangle e c f यह दोनों equal to angle b from equation number one चलो भी therefore triangle a b d is similar to triangle e c f बाए angle angle similarity लो जी बस दो मिनिट का question था ठीक है ऐसे रफ में बना लो रे question में एक ही बादर रपीड करता हूं रफ में बना लो और question का answer पालो वा जाइडी क्या है 12th question 12th question में क्या है last question है हमारी वीडियो का ठीक है देखो 12th question में क्या है sides a b and b c and median a d o for triangle a b c मतलब एक triangle a b c दे रखी है ठीक है उसकी side a b किसके proportional है p q के उसकी side b c किसके proportional है qr के उसका median a d किसके proportional है p m के यह चीज़ दे रखी है ठीक है जी हमने show करना है कि a b c और p qr यह दोनों क्या हैं बड़ी बड़ी similar है ठीक है जी अब इसको रफ में बनाने की a d median a median का मतलब क्या आता है median का मतलब होता है दो एक्कुल हिस्सों में बाटना मतलब जो जो b c है b d और dc सेम होगा मतलब अगर पूरी b c 6 cm दी होई है तो यह median क्या करेगा b d 3 और dc 3 समयगे इसी तरह मालो यह pm है यह कितना 10 cm दिया होगा तो यह qm कितना हो जाएगा 5 mr कित अब देखो सबसे पहले देखो हमें given क्या है हमें यह given है कि a b given given लिखो क्या है कि a b upon p q ठीक है यह किसके equal है b c upon qrk b c upon qrk वो आगे किसके equal है a d upon p m यह बिटा यह तीनों चीजें हमें given है ठीक है उसने बोले ना कि sides a b and b c कि जो side a b और b c है add median a d और जो median a d है of a triangle a b c ठीक है यह क्या है proportional to the sides p q यानि a b जो है p q के proportional है ठीक है add qr यानि कि जो b c है वो qr के proportional है add median pm यानि कि जो a d है वो pm के proportional है ठीक है जी यह given है अब देखो बेटा यहां से मैं क्या करने जा रहा हूं कि a b upon p क्यो है मैं क्या करूंगा यहां पे बेटा half कर दूँगा उपर नीचे अब आप बोलो कि सर यह क्यों कि यह आपने बेटा देखो सबसे पहले तो हमें पता होता है कि हम उपर नीचे same number से multiply कर सकते हैं उपर two कर दो, नीचे two कर दो, उपर three कर दो, नीचे three कर दो मैंने क्या कर दिया? half कर दिया क्यों half कर दिया? बेटा क्योंकि ये half हमें equal given है ठीक है? क्योंकि ये ad median है ना तो equal halves में बट रहा है कौन बट रहा है? bc तो इसलिए मैंने bc का half कर दिया यहाँ पे दो equal parts में कूँ डिवाइड हो रहा है QR तो मैंने QR का half कर दिया ठीक है और इससे question देखना मेरा कितनी जल्दी शोल बो रहा है A B upon P क्यों अब देखो B C का half है B C का half क्या होएगा B D या D C हम B D लेंगे क्यों वो आगे पता चल जाएगा इसी दरह से QR का half क्या हम QM भी consider कर सकते हैं MR भी हम क्या करेंगे consider QM ठीक है A D upon P अब ये काम क्यों किया हमने देखो बेटा उसने यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि A B upon P क्यों क्या पता चल गया कि A B upon P क्यों किसके एक को लागया B D upon QM B D upon QM के वो किसके एक को लागया A D upon P M किसके tääल गया B upon P M की लो जी मतलब कि यह छोटी ट्रैंगल आपस में सिमिलर होगी न बाए आउब था साइड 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 कि कोरेंडन के या शाइड cup P, Q, M, K P, Q, M, K by S, S, S criteria ठीक है जी लेकिन हमें इसका फाइदा नहीं है क्योंकि हमें तो A, B, C और P, Q, R चाहिए ठीक है उसके लिए देखो ये दो ट्रेंगल क्यों सिमिलर करी हैं देखो बटा ये दो ट्रेंगल सिमिलर होगी तो सिमिलर्टर एंगल के कोरोस्पोंडिंग एंगल एकल होते हैं यानि एंगल A, B, D देरफोर एंगल A, B, D इसके एकल हो जाएगा P, Q, M के एंगल P, Q, M ठीक है समझ गे ना अब देखो अगर मैं इसको D की जगा आगे C तक भी तो एक्स्टेंड कर सकता हूँ ना तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ एंगल A, B, C इसको ऐसे लिख सकता हूँ और करके लिख देना इकल टू एंगल P, Q, R बेटा बात को समझ रहे हो ना मैं क्या कर रहा हूँ कि A, B, D अब D है तो इसको A, B, C तक भी तो लिख सकते हैं कोई फरक थोड़ी बढ़ता है तो P, Q, M तो इसको हम P, Q, R तक भी तो लिख सकते हैं बीच में तो क्यों ही आ रहा है कोई फरक थोड़ी बढ़ता है ठीक है तो मेन अपना ये हो गया equation number 1 तो इसकी bracket में क्या लिखेंगे वही corresponding angles of similar triangles are equal similar triangles के जो corresponding angle है वो क्या होते है equal होते है ठीक है अब मैंने ये काम क्यों करा देखो अभी पता चल जाएगा अब जो दो triangle similar करनी है उनको लिख लो in triangle A, B, C and triangle P, Q, R अब ध्यान देना बेटा question में क्या given है question में हमें given है कि A, B upon P, Q ये given है ना question में ठीक है A, B upon P, Q equals to B, C upon Q, R ठीक है ना बेटा ये given है कि नहीं ये रहा A, B upon P, Q equal to B, C upon Q, R equal to A, D upon P, M हमें बस इतना portion चाहिए तो हम इसको लिख लेंगे हम इसको क्या करेंगे लिख लेंगे ठीक है जी अब देखो मैंने ये triangle similar करके बीच वाल angle क्यों equal किया बेटा ये देखो कि ये A, B और P क्यो किसके equal है B, C upon Q, R यानि कि दो sides आपस में proportional है और ये उनके बीच में angle फस गया तो ये बननी गया side angle side तो side angle side क्रेटिरिया से ये दोनों triangle similar हो जाएंगी कि नहीं मैंने इसी वज़ा से ये सारा काम करके B और Q को आपस में same करें तो लिख दो angle A, B, C equals to angle P क्यो वार इसको हम equation number 1 में प्रूव कर चुके हैं तो therefore triangle A, B, C is similar to triangle P, Q, R by S, A, S क्रेटिरिया बात को समझे के? बात को समझे के ना क्या किया है? हमारे पास ये दोनों proportional given थी और इनके बीच में angle B और Q आ रहा था तो मैंने side angle side property लगाने के लिए ये वाले angle B और Q को आपस में same करने के लिए ये सारा काम किया ठीक है students? तो ये थे हमारे question number 12 ठीक है? तो next video में मिलते हैं next questions के साथ till then good bye and take care